तो चलिए आज Module 1 स्टार्ट करते हैं फंडामेंटल्स ऑफ Physical Geography का। जैसे कि हमने ओवरव्यू में बात किया था कि हम आज Module 1 स्टार्ट करेंगे। तो Module 1 बेसिकली Earth और Universe के बारे में बात करता है कि Earth हमारा uh, कैसे बना, उसकी जो थ्योरीज़ हैं जैसे Nebular Hypothesis Theory क्या बोलती है कि स्टार्स कैसे बने, है ना, और प्लैनेट्स कैसे बने। हमारा Earth का भी ओरिजिन वहीं से ही आता है, उसी थ्योरी से आता है। फिर हम आगे बढ़ेंगे और फिर हम जियोलॉजिकल टाइम स्केल्स देखेंगे, जैसे ईऑन, एरा, पीरियड्स क्या होते हैं, इपॉक्स क्या होते हैं, राइट। उसके बाद हम Earth का इंटीरियर को जानेंगे कि Earth में डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स होती हैं। सबसे अंदर Earth एक सॉलिड रहता है, फिर आप थोड़ा ऊपर आओगे तो मैग्मा वाला पोर्शन आता है, फिर ऊपर ओशियन ओशन के प्लेट्स आते हैं, ओशियनिक क्रस्ट आता है, फिर कॉन्टिनेंटल क्रस्ट आता है। तो ये सब हम देखेंगे। फिर Earth के मूवमेंट से बेसिकली सीजन्स कैसे आते हैं, क्लाइमेट्स कैसे आते हैं, Earth जो रिवॉल्व करता है और रोटेट करता है अपने एक्सिस पे और रिवॉल्व करता है अराउंड द सन, तो उससे क्या इफेक्ट पड़ता है हमारे सीजन्स पे। उसके बाद हम ये देखेंगे कि हम टाइम कैसे डिटरमाइन करते हैं किसी प्लेस का। तो फॉर एग्जांपल कि let's say India is you know five hundred five and half hours ahead of London, तो साढ़े पाँच घंटे जब वो लंदन से आगे है तो ये हमने कैसे निकाला, ये हमारा जी एम टी या आई एस टी ये कैसे आता है, है ना। G M T is Greenwich Mean Time और I S T is Indian Standard Time. तो हमने ये स्टैंडर्ड टाइम डिसाइड कैसे किए, हम उसको देखेंगे। उसके बाद हम अर्थक्वेक्स देखेंगे और उससे रिलेटेड you know कौन सी वेव्स उसको कॉज करती हैं। जैसे बॉडी वेव्स में हम दो वेव्स पढ़ेंगे, S and P waves, right. तो ये Module 1 बेसिकली कवर करता है जो कि बेसिक्स हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को प्लीज़ कर दें, क्योंकि वीडियोस काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाले हैं आगे के, एंड हम नहीं चाहते कि आप कोई भी वीडियो हमारा आगे मिस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। <coughs> तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट हम करेंगे। इंट्रोडक्शन में बेसिकली लेट्स सी कि ज्योग्राफी जो वर्ड है वो बेसिकली आया कैसे। तो कभी भी आपको कोई भी वर्ड का मतलब जानना हो जो आपके ऊपर से निकल रहा हो, बहुत ही बड़ा सा वर्ड लिखा है ना, उसका मतलब समझ में नहीं आ रहा, तो हमेशा आप उसको तोड़ दीजिए। तो जैसे ज्योग्राफी है, अब ज्योग्राफी का मतलब दो वर्ड से आया है, जियो प्लस ग्राफी। तो ग्राफी का अगर आप ग्राफोस का अगर आप लिटरल मीनिंग देखोगे डिक्शनरी में, उसका उसका मतलब होता है किसी चीज़ को डिस्क्राइब करना, किसी चीज़ को एक्सप्लेन करना। तो जैसे हम बोलते हैं ना ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, तो ग्राफ्स के थ्रू किसी चीज़ को समझाना उसको ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बोलते हैं। तो ग्राफोस भी वही है, है ना, उस डिस्क्रिप्शन है किसी चीज़ का, उसको हम ज्योग्राफी बोलते हैं। तो जियो का मतलब होता है अर्थ, ग्राफोस का मतलब होता है डिस्क्रिप्शन, दोनों को आप मिला दोगे तो ये बन जाएगा ज्योग्राफी। तो बेसिकली अर्थ का description is what is called geography, ठीक है। अब ये कॉइन किसने किया था टर्म ज्योग्राफी? तो ज्योग्राफी एक ज्योग्राफर थे, ऑब्वियसली ज्योग्राफर ही होंगे, फिलोसफर तो होंगे नहीं, है ना। <laughs> तो ज्योग्राफर थे इराथोथिनस करके उनका नाम था, इराटोथिनस, काफ़ी कठिन नाम है, तो आप प्रैक्टिस करिएगा इसको प्रोनाउंस करने की, बट रटने की ज़रूरत है नहीं और ये सब पूछता नहीं है क्योंकि एन सी ई आर टी में दिया था और हम लोग बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं तो ठीक है, हम पढ़ सकते हैं। तो इराथो, इराटोथिनस ने दिया था इसका नाम। उसके बाद एक और चीज़ आता है जिसमें हम लैंड फॉर्म्स को पढ़ते हैं। अब लैंड फॉर्म्स का मतलब क्या है? फिर से अगर आपको मतलब नहीं समझ में आ रहा है कि लैंड फॉर्म्स का क्या मतलब है, ऊपर से जा रहा है, तो उसको आप तोड़ दो। तो land forms is basically land plus forms, दो ही मतलब होगा ना। लैंड, एक लैंड अलग वर्ड है, एक फॉर्म्स अलग वर्ड है। फॉर्म्स का मतलब क्या होता है Hindi में मीनिंग देखें अगर हम फॉर्म्स का, तो फॉर्म्स का मीनिंग होता है प्रकार, किसी चीज़ का प्रकार, किसी टाइप के वेरिएंट्स, राइट। और लैंड आगे जुड़ गया तो लैंड के प्रकार। तो लैंड फॉर्म्स वही होता है, कितने कितने टाइप्स के लैंड हो सकते हैं, राइट। तो लैंड जैसे कि अगर मैं आपको बात करूँ तो डेजर्ट एक टाइप ऑफ लैंड हो गया, क्योंकि वहाँ पे आपको मिट्टी दिखेगी बहुत ज़्यादा या स्टोन्स दिखेंगे, है ना। हिमालयाज़ एक टाइप के लैंड फॉर्म्स हो गए क्योंकि वहाँ पे आपको पहाड़ दिखेंगे, है ना। एंटार्क्टिका मतलब जो ग्लेशियर्स हैं, जैसे आप आर्कटिक पोल में जाओगे तो वहाँ पर आपको आइस दिखेगी, तो वो अलग टाइप के लैंड फॉर्म्स हो गए, है ना। बीचेस, कोस्टल रीजन में आपको बीचेस मिलेंगे तो वो अलग टाइप के लैंड फॉर्म्स हो गए। तो उन्हीं को हम लैंड फॉर्म बोलते हैं, लैंड के अलग अलग टाइप के प्रकार। और इसी की स्टडी को हम क्या बोलते हैं, जियोमॉर्फोलॉजी। तो study of land forms is called geomorphology. और लैंड फॉर्म्स Physical Geography में सबसे इंपॉर्टेंट यू नो पार्ट है। क्वेश्चंस बहुत बनते हैं इससे, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे पढ़ेंगे हम लोग। उसके बाद हम ये देखते हैं कि अ, सबसे पहले इंट्रोडक्शन देखते हैं कि Galaxies क्या होती हैं। तो Galaxies बेसिकली एक क्लस्टर होती हैं स्टार का, मतलब खूब सारे स्टार्स एक स्पेस में जब आके पास में यू नो क्लस्टर बना देते हैं। क्लस्टर मतलब कि एक ग्रुप टाइप का आप समझ लो, तो उसको हम बोलते हैं गैलेक्सी। तो हम किस गैलेक्सी में रहते हैं? Earth is in Milky Way galaxy, हम मिल्की वे गैलेक्सी में रहते हैं। तो अर्थ मिल्की वे गैलेक्सी का पार्ट है, और वो गैलेक्सी क्या है? क्लस्टर ऑफ स्टार्स है। आप कभी भी खुले आसमान में देखो, कभी आप हिमाचल जाना ना, तो वहाँ पे आप ऐसे रात में ऊपर देखना, ऐसे कहीं मतलब आइसोलेटेड सी जगह पे जाके जहाँ पे लाइट वाइट ना हो, तो आपको बहुत ही यू नो अच्छा सा पैटर्न दिखेगा ऊपर। और हम मैंने तो एक बार एक्चुअली मैं मिल्की वे गैलेक्सी देखी भी थी, मतलब ऐसे पूरा दिखता है ऊपर वो क्लस्टर, इसी टाइप का एक क्लस्टर दिखता है।
नेकेड आइज से। तो उसी को हम गैलेक्सी बोलते हैं। खूब सारे स्टार्स एक साथ जब आ जाते हैं, आ जाते हैं क्या मतलब खूब सारे स्टार्स एक साथ जब क्लस्टर बना लेते हैं तो उसको हम गैलेक्सी बोलते हैं, ठीक है। और सारे प्लैनेट्स जो भी हैं वो अपने पेरेंट स्टार के you know around एक एलिप्टिकल पाथ में ऑर्बिट करते हैं। अब ये एलिप्टिकल पाथ क्या होता है? अब जैसे मान लो कि एग, एग का शेप देखा हमने, egg is not round, egg is oval shaped, तो उसी टाइप का ही पाथ होता है। अगर मैं उसकी बाउंड्री पे you know एक लाइन बना दूँ, मान लो एक उसकी बाउंड्री पे एक प्लैनेट रिवॉल्व कर रहा है और कहीं बीच में सन है, तो उसी टाइप का ही जो मतलब ऑर्बिट है ना, उसी को हम बोलेंगे एलिप्टिकल पाथ, ठीक है। तो स्फेरिकल पाथ नहीं होता है। स्फेरिकल होगा तो क्या होगा, अभी हम आगे पढ़ेंगे कि स्फेरिकल, मान लो ऐसा होता है कि अर्थ जो है वो स्फेरिकल मतलब एलिप्टिकल पाथ में नहीं होती, स्फेरिकल पाथ में होती सन के अराउंड, तो उससे क्या होता, उससे हमारे सीजन्स चेंज होते हैं। हम आगे पढ़ेंगे, अभी बस बेसिक्स ध्यान रखिए कि एलिप्टिकल पाथ में रोटेट होता है। और सेकंड ऑफ ऑल आप जैसे ये देख रहे होगे कि जो प्लैनेट्स हैं वो सन के अराउंड ऐसे घूमते हैं, मतलब वेस्ट टू ईस्ट घूमते हैं। यानी अगर आप ऊपर से देखोगे, यहाँ से देखोगे तो ये एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं। बट एक प्लैनेट ऐसा है जो उल्टा घूमता है, मतलब एक प्लैनेट ऐसा है जो ऐसे ऐसे घूमता है, वो है यूरेनस। यूरेनस एक्चुअली क्लॉकवाइज घूमता है, ये मेरे को भी नहीं पता था <laughs> जब तक मैंने पढ़ा नहीं था। तो यूरेनस जो है वो क्लॉकवाइज घूमता है, मतलब इट वो ईस्ट टू वेस्ट जाता है यूरेनस, वो उल्टा घूमता है, ठीक है। ये GCleongv में लिखा हुआ है कि ये ईस्ट टू वेस्ट जाता है। और एक जो प्लैनेट है वीनस, उसको हम अर्थ का ट्विन बोलते हैं, क्योंकि उसका size, you know size shape density एकदम अर्थ के बराबर है। बस वहाँ पे, बस वहाँ पे क्या है, वहाँ पे एटमॉस्फेयर नहीं है, एटमॉस्फेयर है मतलब बट लाइफ पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके दो रीज़न हैं। एक तो ये है कि जो वीनस है, जो अर्थ है, अर्थ में एक्चुअली लाइफ क्यों एग्जिस्ट करती है, वाई इज़ अर्थ हैबिटेबल। एक तो ये है, ये तो बहुत ही बेसिक रीज़न है कि you know अर्थ एक ऐसी जोन में है जहाँ पे ना ज़्यादा सनलाइट आती है और ना ज़्यादा ठंडा है, तो मतलब बराबर का you know proportion है। बट वीनस भी उसी जोन में है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, गोल्डी लॉक जोन। हैबिटेबल जोन जो होती है उसको हम बोलते हैं गोल्डी लॉक जोन। तो उसमें वीनस भी है, पर वीनस में क्यों नहीं लाइफ है? क्योंकि बिकॉज अर्थ का जो you know अर्थ के अभी हम पढ़ेंगे कि अर्थ के इंटीरियर में मैग्मा फ्लो कर रहा है, तो उस मैग्मा के फ्लो की वजह से ग्रेविटेशन अपना इसका मैग्नेटिक फील्ड होता है अर्थ का। तो जब you know सन के रेज आ रहे होते हैं, जो सोलर विंड्स वहाँ से आ रही होती हैं, तो वो उसको डिफ्लेक्ट करती है मैग्नेटिक फील्ड। तो <coughs> जैसे आपने नॉर्दर्न लाइट्स देखा होगा, नॉर्दर्न लाइट्स का बेसिकली कंसेप्ट यही है कि नॉर्दर्न लाइट्स क्यों बनती हैं, क्योंकि अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड से सन की सोलर जो रेडिएशंस आ रही होती हैं वो इंटरेक्ट करती हैं, इसी वजह से वो आपको कलर अलग-अलग दिखते हैं। तो वो बेसिकली अर्थ को एज अ शील्ड की तरह प्रोटेक्ट करती है इन सन रेज से, मतलब पूरी सोलर रेडिएशंस नहीं आने देती हैं अर्थ में, जबकि वीनस में ऐसा कोई प्रोटेक्शन नहीं है।
तो और वीनस का जो एटमॉस्फेयर है ना, उसमें बहुत ही ज़्यादा you know gases, carbon dioxide भी बहुत हैं, तो सनलाइट अंदर पेनिट्रेट भी नहीं कर पाती है, तो वहाँ पे इसीलिए भी एटमॉस्फेयर नहीं है। तो ये ये सारे रीजंस मैं एक डॉक्यूमेंट्री में देखा था, जिसमें वो प्लैनेट्स के बारे में बता रहे थे, तो वहीं से ही मेरे को पता चला ये भी। अब नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट ये फैक्ट है Saturn has overtaking Jupiter for you know the most number of moons. तो सैटर्न में भी 82 मून्स हैं, जुपिटर में 79 हैं, रटने की ज़रूरत नहीं है फिर से। और जुपिटर लार्जेस्ट है ये तो पता ही है सबको। सैटर्न में तीन रिंग्स हैं ये भी पता है। टाइटन किसका मून है बताना, काफ़ी न्यूज़ में रहता है, नासा नासा अपना स्पेसक्राफ्ट भेजता रहता है टाइटन पे ना, तो बताना किसका है वो मून, टाइटन सैटर्न का है कि जुपिटर का है। और यूरेनस मैंने बता ही दिया आपको, वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है, राइट। अब अब सेकंड पार्ट ये है कि ये अर्थ का बेसिकली ओरिजिन कैसे हुआ। जैसे मैं बोल रहा था कि प्लैनेट्स और स्टार्स बने कैसे, हमारा सन कैसे बना, हमारी अर्थ कैसे बनी, तो उसके लिए एक थ्योरी है जो जिसको हम बोलते हैं Nebular Hypothesis Theory. ये बेसिकली एक रिसर्चर थे इमैनुअल कांत, उन्होंने दिया था। तो चलिए देखते हैं इसका क्या मतलब है। ये बहुत ही अच्छा वीडियो है, इंटरेस्टिंग वीडियो है, देखिएगा इसको। तो बेसिकली क्या बोलता है Nebular Hypothesis Theory कि Nebular Hypothesis ये बोलता है कि इनिशियली सबसे पहले क्या था कि एक स्पिनिंग क्लाउड था गैस का। तो ये मानो ये गैस का क्लाउड है, जैसे मान लो अभी दिखाएगा इसमें ये ऐसा, तो ये इसमें हाइड्रोजन, हीलियम और डस्ट पार्टिकल ऐसे रोटेट कर रहे थे, ये गैस का मास था, ये ऐसे एक फ्लैट डिस्क में रोटेट कर रहा था। ये धीरे इसका धीरे धीरे फिर क्या हुआ, स्पीड बढ़ने लगा, इसी को नेबुला बोल रहे थे ये लोग। जब धीरे धीरे स्पीड इसका बढ़ गया तो जो डस्ट पार्टिकल्स है ना, धीरे धीरे क्या गैसेस अंदर आने लगी ड्यू टू ग्रेविटेशनल पुल। तो ग्रेविटेशनल पुल की वजह से धीरे धीरे गैसेस अंदर आके कंडेंस करने लगी, ठीक है, उसकी वजह से और ग्रेविटेशनल फील्ड बढ़ी, फिर और यू नो पार्टिकल्स अंदर आने लगे, धीरे धीरे सारे डस्ट पार्टिकल्स अंदर आने लगे, मैटर खूब इंटेंस हो गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, जब सारे मैटर आने लगे तो प्रेशर बढ़ा, डेंसिटी बढ़ी, खूब ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ गया, तो उसने बना दिया हमारा सन। मतलब एक्चुअली इतना प्रेशर और टेम्परेचर बढ़ गया कि एटम्स आपस में फ्यूज़ होने लगे, तो एक न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन स्टार्ट हो गया। तो उसी ने हमारा सन बनाया, जिससे आज भी जो यू नो आज भी जो रिएक्शन है सन पे चल रहा है वो तभी इतना यू नो ब्राइट है। और फिर बाकी जो पार्टिकल्स बचे ना, जो बच गए, जो अंदर नहीं खींच पाए थे, वो आपस में मिलकर उन्होंने प्रोटो प्लैनेट्स बना दिया। तो ये आपस में रॉक्स जुड़ के प्रोटो प्लैनेट्स बना दिए, और ये प्रोटो प्लैनेट्स आपस में जुड़ जुड़ के उन्होंने प्लैनेट्स बना दिए। तो सबसे पहले रॉक्स थे, मैटर डस्ट था, डस्ट आपस में जुड़ के रॉक्स बनाए, रॉक्स ने आपस में जुड़ के प्रोटो प्लैनेट्स बनाए, और प्रोटो प्लैनेट्स ने आपस में जुड़ के प्लैनेट्स बना दिए, और फिर वो ऐसे रोटेट करने लगे, ठीक है। तो इनिशियली भी ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही रोटेट कर रहे थे, है ना, सन के अराउंड।
तो बाद में भी आज भी आप देखोगे तो एंटी क्लॉकवाइज ही चल रहा है ना। तो अब इनर प्लैनेट्स हमारे तीन हैं, कौन कौन से हैं? मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स। यहाँ पे एस्ट्रॉइड बेल्ट आती है हमारी, है ना। और ये वाले जो हैं ये सारे गैशियस प्लैनेट्स हैं, जिसमें जुपिटर आता है, सैटर्न आता है और यूरेनस आता है और नेपच्यून आता है, राइट। इसमें यहाँ से सोलर विंड्स इनके यू नो सारे वो बाहर जाती हैं गैसेस बाहर। और आज भी आप देख रहे होगे ना तो अर्थ पे एस्ट्रॉइड्स हिट करते हैं, आज भी डिप्रेशंस बनते हैं, आज भी प्लैनेट्स इवॉल्व कर रहे हैं, आज भी सोलर सिस्टम इवॉल्व कर रहा है, ऐसा नहीं है कि बन गया है। जैसे फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र में जो लोनार लेक है, दैट इज़ यू नो उस ऐसा माना जाता है कि वो एक एस्ट्रॉइड के यू नो जब हिट किया था अर्थ को तो उससे बना है। तो ये सब थ्योरीज हैं। तो वही बोल रहा है कि Nebular Hypothesis बेसिकली ये बताता है कि प्लैनेट्स बने कैसे, स्टार्स कैसे बने, है ना, और उनका अरेंजमेंट ऐसे क्लॉकवाइज ही क्यों है, तो ये सब बताता है <clears throat> Nebular Hypothesis का थ्योरी। तो ये थ्योरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही हमें बताता है कि हमारे ओरिजिन अर्थ का कैसे हुआ, स्टार्स कैसे बने, प्लैनेट्स कैसे बने, राइट। तो आई गेस समझ में आ गया होगा। तो बस ये इसी का डिस्क्रिप्शन है, ये पूरे जो वीडियो था उसका डिस्क्रिप्शन है कि ये कैसे बने। तो इसमें यही है कि पहले स्पिनिंग क्लाउड था, फिर धीरे धीरे ग्रेविटी उसको पुल करने लगी गैसेस को अंदर की तरफ, तो उससे वो लोग कंडेंस होने लगे। जब ग्रेविटी की वजह से कंडेंस होने लगे तो स्पीड बढ़ गया स्पिनिंग क्लाउड का, है ना। फिर मैटर अंदर आने लगा क्योंकि ग्रेविटी बढ़ गई, और फिर जैसे ही हर चीज़ जब एक पॉइंट पे आने लगेगी तो बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ जाएगा, क्योंकि सारी चीज़ें कोलाइड कर रही होंगी, हीट जनरेट होगी। और इतना मैं हमने मैंने बताया था कि इतना ज़्यादा वो यू नो टेम्परेचर बढ़ गया था कि एटम्स आपस में फ्यूज़ होने लगे, तो वो एटम्स फ्यूज़ होके उन्होंने सन बनाया, राइट। तो, तो ये थ्योरी है। तो चलिए आज के लिए बहुत यू नो लर्निंग हो गई। कल हम बिग बैंग थ्योरी से स्टार्ट करेंगे। तो हैव अ गुड डे, पढ़ते रहिए। Thank you.